नमस्कार भारतेंदुनाट्य आकादमी दौरा आयोजित रंग समागम 2020 में आप सभी का हार्दिक स्वागत है कोरुना काल में जब जीवन बिलकुल इस्थिर बना हुआ है ऐसे दोर में भारतेंदुनाट्य आकादमी अपनी एक नवीन पहल के साथ आपके बीच में हाजिर है इस पहल का नाम है रंग समागम 2020 रंग समागम के माध्यम से हम जुड़ रहे हैं कला जगत के उन भी भूतियों से जिन्होंने अपनी कला साधना के माध्यम से एक विशेश मुकाम हासिल किया है एक मानक निर्धारित किया है आज हमारे बीच में जो महमान हैं उन्हें पुरे देश ने बतोर रंग कर्मी बहुत इसनेह दिया और उतना ही इसने एक फिल्म अभिनेता के तौर पर भी दिया है बेहद उन्दा लेखक, निर्धेशक और अभिनेता रास्ट्रिय फिल्म पुरुसकार से विभूशित श्री सौरब शुकला जी श्री सौरब शुकला जी हमारे बीच में है भारतिन दुनाट्य अकादमी परिवार की तरफ से आपका हार्दिक स्वागत है सर्थ बहुत बहुत धन्यवाद, कैसे हैं आप? बहुत उंदा सर, उमीद करते हैं कि कोरोना काल में आप भी पूरी तरह सा परिवार सुरक्षित होंगे सर, आप कलपना भी नहीं कर सकते हैं कि जब लोगों को खबर मिली कि आप भारतिन दुनाट्य अकादमी के इस कारिक्रम का हिस्सा बन रहे हैं तो लोगों को कितनी खुशी है सभी आपको चरणवद्ध तरीके से जो पूरी आपकी यात्रा रही है उसको जानना चाहते हैं आपके अनुभों जो हैं वो सुनना चाहते हैं तो पुना एक बार स्वागत सर आपका कारिक्रम में बहुत बहुत शक्रिया और मैं भी बहुत खुश हूँ कि मुझे इस प्लाटफॉर्म पर बुलाया गया और और ज्यादा खुशी हो रही है कि यह जानके कि लोगों को इस बात की खुशी है शुरू करते हैं सर आपके बारे में जो जानने की उत्सुकता है चरडवध्य तरीके से गोरकपुर में जन्म हुआ सर आपका दिल्ली में आपका बच्पना वीता पिता जी म्यूजिक और फाइन आर्ट्स फैकल्टी के डीन रहे दिल्ले विश्य विद्याले के जी माता जी के नाम एक विशेश खिताब है कि वो भारत की पहली महिला तबला वादक रही जी निश्य तोर पर घर पर क्रियेटिव महाल था लेकिन इस क्रियेटिव महाल से रंगमंच थोड़ा अचुता था सौरव शुकला जी पहली बार कब और कैसे रंगमंच के प्रति तो जब मैं तक्रीबन तक्रीबन कहना चाहिए कि 20-20 साल का था तब जाके ये शुरू हुआ था या उससे थोड़ा पहले शुरू हो गया था तो मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूं कि किस तरह से चीज़ें है कि मैं एक ऐसे परिवार में पैदा हुआ जो कलाकारों का रहा पिदा जी हमारे जो थे वो हिंदस्तानी क्लासिकल म्यूजिक की गायक थे अगरा घराना से थे प्रफेसर शक्रविन शुकला और माता जी जो है डॉक्टर जगुमाय शुकला वो तबलावादक थी जो कि वह रहा जाती होंगि तो मुझे लगता था कि अगर बात तो घर में कला का महल था मतलब जैसे आम हिंदुस्तानी घरों में कला को थोड़ा ऐसा मान लिया जाता है कि यार यह तो साइट की चीज़ है इसको तो ज्यादा ध्यान नहीं देना चाहिए इस पर तो वैसा नहीं था तो यह सब चलता रहा मैंने सब किया थोड़ा सा पेंटिंग किया है ना थोड़ा दाना भी गाया म्यूजिक सीखा नहीं क्योंकि संगीत की भरमार थी घर में जो जादा होता है उसी पर सबसे कम ध्यान देते हैं और फिर बाकी जब बच्चे करते हैं वो भी किया मैंने जैसे हिंदोस्तान का हर बच्चा दो ही चीज बनना चाहता है एक वो एक्टर बनना चाहता है और दूसरा वो क्रिकेटर बनना चाहता है तो मैंने क्रिकेट में भी अपना हाथ ट्राइ किया जैसे तरह की मेरी फिजीक थी उसमें मुझे जल्दी समझ में आ गया कि भाई क्रिकेट में बहुत मेहनत है और इतना शाररिक मेहनत शायद मेरे बस की बात है क्रिकेट का सपना जल्दी खत्म हो गया फिर मैं सिक्थ या सेवन स्टैंडर्ड में था तो एक छोटा सा किस्सा में आपको बताता हूं कि मुझे फिल्मों का बड़ा शौक था और हारे घर में हफते में एक बार संडे वो पूरा परिवार जो था वो सुभे जाता था एक अंग्रेजी फिल्म देखने मौनिंग शो में और शाम को एक हिंदी फिल्म देखी तो मतलब तकरीबन तकरीबन हम लोग आर्ट फिल्मे तो देखते ही थे महीने में है ना उस दमाने में बड़ी युनीक चीज थी कि एक फैमिली जो है वो आर्ट फिल्म में देखती है बड़ी बड़ी फिल्मों का और समहा मेरे दिमाग में ऐसी कोई बात की कि यार काश में भी फिल्म में बना पाता मतलब उसका थोड़ा यह था कि मुझे फिल्म देखके एक अलगी दुनिया ऐसी लगती थी तो इसलिए ऐसा था मतलब इसा नहीं था कोई मों पहना चाहिए जो आपके जोते हैं होती है उत् опыт माशिक परिक्षा यह होती है वो हुई हमारे हिंदी की समय ए अ कि मेरा सपना करके एक एसे लिखने कि लिए निबंध उन भी निबंध भी मेरां सपन वाकता था कि मेरा सपना रात को मैं सोया तो कल मुझे सपना आया और मैंने उन दिन एक फिन देगी थी मैकेनास गोल्ड करके बड़ कैसूर फिन थी तो उसका पहला सीन जो है कि रेगिस्तान है और मैंने इसमें रिखा कि रेगिस्तान में हवा चल रही है और दूर एक घोड़ा है और गोड़े पे ए मुझे बड़ी उम्मीद थी कि मास्टर जी खोशे हो जाएंगे कि यार एक तो लड़का है जिसने कुछ सब वही नाट वही लिखते थे मेरा सपना है कि मेरा भारत नाम बने या मेरा सपना है जवाला नेरू बनना चाहता हूं मेरा सपना में लिखते थे लो मैंने का मास्टर जी तो खोश हो जाएंगे कि यार या इसने कुछ एक नई चीज लिखी है तो मैं बड़ा खुश खुश पहुचा और क्लास शुरू ही तो मास्टर ने मेरे को बुलाया बोले आओ तो मैंने का ये तो ये हुई ना बात उन्होंने खड़ा किया और पूरी क्लास के सामने उन्होंने गाया कि देखो भाई इनको ऐसे सपने आते हैं और मेरे तो काटो तो खून नहीं तो मैं तो बहुत परेशान तो खैर मेरा दिल बड़ा तूट गया मेरा फैर में घर वापस आया तो हमारे पिताजी ने पूज शeliskum खूब किया कि वह बहारा मूं के लटका हुए । तो मैंने बगदाया कि क्या क्या हुआ दिन मैं उन्होंने बोले सुनो तुम अच्छा लिखते हो और ऐसा कोई भी सपना है तुम घर पे लिखो तुम घर पे लिखना तुम घर पे लिखो जितना लिखना है तो फिर पर ही राइटिंग की शुरुआत है और ये एक लंबा जब तक मैं कुछ पूरी तरह से एक पूरी नहीं लिख पाया था था पूरा नहीं अगर पाता है और फिल्म देखने का बड़ा फिल्मों का बड़ा शॉक था तो हमारे दोस्तों में एक चोटा सा फैंटिसी भी थी क्या हम लोग एक दिन आएगा हम लोग फिल्म बना लेंग तो पैसे वैसे कभी घटे हुए नहीं कुछ बाद बनी नहीं तो मेरा एक दोस्त है अरुन पंथ करके तो उसने मेरे को कहा कि यार सौरव फिल्म बनाने का जो हमारा सपना है वो तो जब पैसे आएंगे तब पूरा होगा तो उससे पहले एक चीज़ा थेटर वो कर लेते ह मैंने का मैंने तक तक थेटर मैंने स्टेज परफार्मेंसेज देखी थेटर पर से नहीं देखा था तो उन्होंने का कि उसने का जिया देखो उसमें क्या है कहानी भी होती है डिरेक्शन भी होता है अप्टिंग भी होती है म्यूजिक भी होता है विजूल भी होता है तो अ तो फिर मैंने अपनी जिन्दगी का पहला नाटक जो है शिराम सेंट के जाके दिल्ली में देखा तो पहला नाटक जो था उसका नाम था ग्लास मेनेजरी, टनिसी विलियंज का जो है ग्लास मेनेजरी और वो बहुत खुमसूरत परफॉर्मस थी और नाटक पहली बार मुझे मैंने नाटक बेखा, मैंने का वाई इसमें तो फिल्म से जादा मज़ा गया लाइव परफॉर्मस का जो एक सुख होता है तो मैंने फिर थेटर शिरू किया और ये मुझे कुछ दिनों बास समझ में आया कि थेटर जो है वो मीडियन अलग है उसकी अपनी हूसूरती है और फिर एक लंबे समय तक कुछ कहना चाहिए तकरीवन तकरीवन दिल्ली में आठ दस साल मैंने जन के थेटर किया और फिर इत्तफाकन में मुंबाई आ गया और जो मेरा बच्पन का सपना था वो पूरा हो गया अपका नाटक अव्यू फ्रॉम दब्रिज आथर मिलर सहाब का ऐसा कहते हैं कि उस नाटक ने आपको दिल्ली में एक शशक्त अभिनेता के तौर पे एक रंकरमी के तौर पे इस्थापित किया वहां कि स्थानी मेडिया ने इस नाटक को बहुत उम्दा कवर किया और आपक तो अभिव फ्रॉम दब्रिच इसके वारे में सर कुछ वताईए यह कैसे गेम चेंजर हुआ नाटक के दुनिया में आपके तो मैंने मैंने कॉलिज के लेवल पे मैंने शुरू किया ता जैसे मने आपको बताया मेरा पहला नाटक जो बिलकुल पहला नाटक तो मैं सब्स्काइए चलिए को मैंने थोड़ेट करना चाहता था तो मैं नाटक समझ नहीं पाया मैं पढ़ा बढवा शब शुरू किया मैंने और उत्तफाक से अच्छे नाटक नहीं पड़ पाया तो शुरुआ हम में अगर आप दिल् लिसे शहीं पारके में तो लालकिला एक जगे है उट लाल किले बार जो लगता है वहाँ पर जो लाल किल्ते है जैसे दिल का डॉकतर इस टाइप कोई नाटक था जो मतलग कुछ कुछ पचास पजी या पच्छिस पंद्ने को नाटक था ले आया हूं मेरी समझ में या इया जब वो समझ में निया तो मैंने कहा लर्यूख से खरूंगा , जो वे देखीं है दो इस प्रकार मैंने पहला लोऻ भी दिखा है। जो अए-वे नियुखा दब उसके बाद में वो नातक बहुत सक बहुत बहुत अवह fruitful कर्षणसा हई स्टुडेंट्स में और युनस्टी लेविल पर तो मैं युनुस्टी में एक दू साल नाटक करता गा तिर मुझे मुझे मुखा मेला मंडी हाउस में साकषी एक ग्रूप था उसमें मुझे पहला मैं कहना च्छा होगा जो प्रफेशनल नाटक है पहला प्रफेशनल नाटक मुझे करने का मोगा मिला, वो था बल्लपूर की रूख था, बादल सरकार का, और ग्यानेश विश्रा आप बिचारे गुजर गए, बहुत अच्छे एक्ट थे, उन्होंने डिरेक्ट किया था, और मैं जब वहां पर मैं पहले दिन रहर्सल पे पहुचा तो ग्यानेश मुझे, मैंने पीस किया, जो भी मुझे दिया गया था, ग्यानेश एक्चिली, फिजिकली हस्ते हस्ते गिर गया, तो मुझे बड़ा धाडस मिला, मुझे लगा, यार कुछ तो अच्छा किया होगा, मैंने तभी तो इतनी, और उसने का यार तुम कमालो, और उसके बाद, 1984 और 1985, मैं सक्षी के साथ जुड़ा रहा, और कुछ-कुछ नाटक होते रहे, बल्लपूर की बहुत सारे शोव हुए, और फिर, कृष्निकांत, जो की बहुत, उसी के एक सीनियर मेंबर थे, उस ग्रूप के, उन्होंने मुझे का, कि मैं तुझे, मैं और चुझे का, क्या आंड-पूर हया, तो बहुत में गई अच्छी बात है, तो मैं व्यू फॉं रम्दे पृट रोगी है, नाटक का नाम, मैं ने गां किसका लिखा हुआ है, बोले अर्थर मिलर का, अर्थर मिलर का नाम, मैंने सुना, तो मैं और मैं मतलब बता नहीं सकता जब मैंने वो नाटक पड़ाता तो मैं वो मेरे लिए नाटक जैसा नहीं था इट वो इट वाज़ अ थ्रिलर इट वाज़ अलसो मतलब उसका जो आवरन है मिस्ट्री है उसके अंदर कुछ हो रहा है और रिष्टे बहुत गहरे होते जाती है ना पहली जीज़ अट्रैक्ट हुई वो उसका फॉर्माट वे ट वस रिटन तो मैं बड़ा फुर्श हुआ है और फिर वो अंग्रेजी में तो नहीं किया हिंदी में किया हम लोगों हिंदस्तानी में किया जिसका ट्रांसलेशन जो है वो अब ही मैं किदर गया हुआ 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 है तो कुछ तकनीकी कारणों से सर आप दिखनी पा रहे थे हुआ है तकनीकी नहीं वो क्या था कि मेरा फोन ओ था और अचानल जो कॉल आजा पर इसक्रीन अगर आप ऐसे कर पाए सर लैंडस्केप मोड पर हाँ आप आप सही है पर्फेक्ट है सर पर्फेक्ट तो कहां थे हम हम लोग कास्टिं की बात कर रहे थे सर आप थे खाम यू फ्रॉम द ब्रीच हाँ तो उन्हों ने बिख तो मैं तो हिंधस्तानी में हम लोग ने वव ने व नाठक किया था और उस का जो ट्रांस्लेशन है वो नादिरा जहीर बबर ने किया था और बड़ा खुबसूरा ठर हम लगों ने नाटक तो किया, मज़ा तो आता ही था, लेकिन वो सराहा बहुत थेया, और उस सराना से फिर बहुत कुछ कहना चाहिए कि एक प्रोचसाहन मिला, और फिर उसके बाद जो दूसरा नाटक मैंने किया था, वो था लोग बैक इन अंगर, जो है, जो है, जॉन आसबर्न का, और उसमें मैंने जिमी पोर्टर का रोल किया था, तो इस तरह से फिर मेरी जर्नी जो है, वो जाना चाहते थे आप, सैयोग से संभव नहीं हो सका, फिर आप श्री राम सेंटर की रपेटरी जोईन करने के लिए गए, बाद में आप National School of Drama की रपेटरी कंपनी में गए, तो ये शीराम सेंटर में जो आप मिले गए, और फिर वापस जब वहां से National School of Drama रपेटरी के लिए आए, वो एक बड़ा रोचक किस्सा है सर, जब आप वहां के इंटर्विव के लिए गए थे, National School of Drama रपेटरी कंपनी के, अगर वह आप शेयर कर सकेता है, तो देखो, ऐसा है, मैं जिस फैमिली से आया, उसमें अगर आपने पढ़ाई नहीं पूरी की, तो वो बहुत बुरी बाद मनी जाती थी, तो मैंने असल में जब मैं अपनी मास्टर्स डिग्री कर रहा था, कॉमर्स की, तो मैं ने छोड़ अटीदि, तो बात होई घर में और मैंने ग़ा कि मैं कॉमर्स नहीं करना चाहता हूं, मैं नाटकी करना चाहता हूं, तो हमारे पिताजी और माताजी ने कहाँ ठीक है, तो अगर तुम करना चाहते हो, तो प्रॉपर एडुकेशनल वे में करो इसको, मैंने तो एक ही तरीका तो नाशनल स्कूल ऑफ ड्रामा के लिए मैं गया और मैंने उसका एक्जाम दिया रिक्षा दिया लेकिन मैं इंटर्व्यू में बहुत घबरा गया नर्वस हो गया और मेरा स्टूटेंट के तौर पे अड़िशन नहीं दुए उसके बाद मैं नाटक करतारा साक्षी के साथ ये व्यू फर्म दविशन गया जो है सब उसी वक्त हुआ और लोग मुझे जानने भी लगे तो हाला कि मैं नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा का स्टूडन नहीं था लेकिन वो साल जो था बहुत इंपार्टन था जे साल के हम बात कर रहा हैं जे साल मेरी नौकरी लगी थी क्यो बहुत बढ़ाएवट था बहुत एक्साइटिड तर लोग तो एनसडी रिपेटरी में वा खान लोगिपा तो जो डिदि आप्लिकेशन गया शिक समने और वोगा नेच स्वाशन तो बॉटो नेखा सृपनेशन पोस थी केवल एक, तो खेर मैंने भर तो दिया, लेकिन मुझे यह दा कि कैसे होगा मेरा मैं तो मा तो NSD से हो और दिगज लोग आएंगे तो मेरा कैसे होगा इसके अगर और उस समय नोकरी की बहुत जरूरत थी, मैं अपने पाउं पे खड़ा हूना चाहता था, तो मैंने फ जाजेंदर नात जी वहां के डिरेक्टर वगा करते थे, वो मेरे काम के बड़े पशल सकते, तो मैं इंटर्व्यू के लिए पहुंचा, तो नात जी ने मुझे बिठाया, और उन्होंने कोई इंटर्व्यू ने लिया उससे, उन्होंने का यह बताईए, आप पे ग्रेड क लूए दुएतका का सदाओ डिरति तो मैंने खांज जो आपका हाइस घरेड में वह लूँगा, तो उनका एक ग्रेड होता था कुछ 25,000 वॉपय का और एक ग्रेड होता था खाई हजार वरे यह जो ग्रेड था ग्रेड एक तो ऒंदू तो उन्होंने कहा कि आपको मैं एक दोंगा लेकिन मुझे ऐसा पता लगाए कि आपने नस्डी में भी अप्लाई किया तो कल को अगर आपको आपका नस्डी में हो गया तो क्या आप नस्डी चले जाएंगे और मैं डेस्परेट था मुझे नौकरी चीजिए दी तो मैंने गान नहीं सर एक बार मैंने पर टिकारूंगा तो उन्होंने का ठीक उन्होंने मुझे नौकरी दे दी मैं नीचे उत्रा तो पन्ना भरत्राम जो है वह वहां खणी थी वह बोली कि सौरब तुम भाग नहीं जाना कर्को अधर नस्डी में हो तो मैं नहीं मैं बिल्गल नहीं जाओंगा और मैं अब किस देखिये इधर नौकरी मिली और मैं शेराम सेंटर से बाहर निकला तो मेरा एक दोड़तावा आया गले लगा लिया उसने हो जगा बोला अरे सौरब तेरा डाइसो लोगों में नाम आ गया तू इंटर्व्यू मिले सेलेक्ट हुए क्या बात है मैं अभी अभी कमिट करके आया था मैंने अपने दोस्कों बोला मैंने का मैं नहीं यहाओंगा एंसजी मैं तो मेरी नौकरी लगए मैं यही करूंगा तो मेरे दोस्तों ने मुझे अगला वह दस-बंदरा दिन बाद थम इंटर्व्यू एंसडी का तो बोले अरे यार एक जाओ तो सही है एक्सपीरियंस करके आओ तो मन बड़ा क्या करूं क्या करूं क्या करूं क्या करूं मैंने का यार किसे पता लगेगा चुकचा आप चलो एंटर्व्यू देखेंगे जिए तो मैं नहीं पहुच ऑन्द दिन बाद तो वहां का जलवा ही कुछ और था था जि लोग, लोग, बहुत 200 लोग थे वहाँ पर, सब इंट्रिव ले आए हुए थे, और मैंने देखा, मैंने का यह जल्वा है, यह बहुत अच्छा है, यह होई ना बात, तुर्टे आथम ऐसी, पर यह पक्का दा कि मेरा होगा नहीं हाँ पर, क्योंकि 200 लोग हैं और एक पोस्ट आओटसाइडर के लिए एक थी सिर, आउटसाइडर के लिए एक सीट थी सिर, आउटसाइडर के, हाँ, मताँ इंटर्नल उनका जो रेपेटरी में जो पहले जो एपरेंटिस थे, उनके लिए दो पोस थी, लेकिन बाहर जो डाइसो लोग कड़े थे, उनको एक ही पोस थी, तो खया, अब वो तीसरी मंजल पे था, तो लिफ्ट का दर्वाजा खुला, तो देखा तो भासकर चंद्रावर कर चले आ रहे हैं, अच्छा, एनस्डी में ज साथ जजज का पैनल बैट तो दर्वाजा खुभा, तो देखा भासकर चंद्रावर कर उसमेंसे निकले वो पैनल में दे, तो मैंने कहाँ, आँ इए बात हुई ना याद बहसकर जी हैं पिर अपीर दर्वाजा खुला तो भिष्वासान ही निकले, मैंने कहाँ आरे वह अ बनोवर से लिटले, फिर कीर्टी जैना आई, तिर ऐसे मतलब पाच्छे लोग जो है बजुभाई भी थे उसमें, बजुभाई वहां पर रेपिटरी चीफ थे, तो मैंने का यार यह तो एक्सपीरेंस करना ही थी यह था, और मैं खुश-खुश बैठा हुआ था, लिफ्ट क टीक सामने बैठा था, अचानक दर्वाजा खुला, और साथ में जो जज थे, वो अंदर घुसे और वो राजेंदर नाथ थे, वो घुसे अंदर, उनकी और मेरी नजर मिली, और नाथ जी बोलते बहुत कम थे, बोले कुछ नहीं, चुच्छे आप अंदर चले गए, हम मु मतलब एक तो में जूटा बन गया, और मतलब ना घर का न गाट का, क्योंकि यहां तो नोकरी वैसे ही नहीं मिलने वाली गी, नाथ जी आ गया, अब तो बिलकुल ही नहीं मिलेगी, और शिराम रेपेटरी से भी निकाल देंगे वो, और फ्लैक लिस्ट हो जाओंगा मैं तो मैं तो मतलब और मैं अपने सारे दोस्तों को गालियां दे रहा और मैं उनको बद्दुआएं दे रहा कि क्यों उन्होंने मुझे कहा कि जाओ NSD और यह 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 ऐसे दिन चलता रहा, मैं पहुंचा कुछ लंच के बाद मेरा नंबर आया, और मैं इतना टेंस था, इतना देशान था, और मैं वो कॉरिडोर से जब गुसा अंदर वो हॉल, रेबिटरी का जो हॉल है, रेबिटरी का हॉल में एक तरफ कुरसियां हैं और उसकी फ्रंट लाइन में पूरा पैनल बैठता था, और स्टेज पे एक स्पोट लाइट थी और उस पे एक चेर थी, उस पे कैंडिडेट बैठता था, तब मैंने दरवाजा खोला और पैनल को देखा और नाथ जी सबसे सामने ही बैठते हैं, तो मेरी हसी निखल गी, मेरा ऐसा हो गया कि अब तो मतलब चलो, अब तो हो गया, जो हो गया, जो हो ना तो है, अब मैं जा के बैठा कुरसिया, मैंने अब तांडव मचने वाला है, जो विनाश होने वाला है, उस विनाश को देखना और क्या है, तो मैं जा के बैठा कुरसी पे, तो सब चुप, नाथ जी ने बोला पहली लाइन ती, मुझे अभी तक याद है, नाथ जी ने से देखा मुझे, बोले जवाब दीजी, मैं समझ जी या, वो क्या कहने है, अब नाव I need a time, तो मैं जवाब क्या दूँ या, तो मैंने का, सर, देखी, क्या है, कि आपको मालू में सवाल क्या है, मुझे मालू में जवाब क्या है, लेकिन यहाँ छे और लोग है, तो अगर आप सवाल रिपीट कर देंगे, तो मैं फिर जव जानती बोला, भोले नहीं, आपको भूल जाईए, यह सब जानते हैं, आप जवाब दूए, जे, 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 अजे, मेरी को समझ मिन या, मेरे मूश निकल गया, मैंने का, सर, देखिए, मैं फिराम बेटरी में किया था, मुझे नोकरी मिली थी, मैंने का था, मैं यहाँ नही पहले आपने नौकरी दी थी, मुझे, और पंदरा दिन इनसान की जिंदगी में बहुत होते हैं, कुछ भी सोचने के लिए, नाती बोले, यह कोई जवाब नहीं है, दूसरा रीजन बताईए, मैंने का, सर, शेराम रेपेटरी जो है, वो सिर्फ हिंदी नाटक करता है, आरे वर्ल्ड के नातक जो है, तो मुझे लगा कि वर्ल्ड के नातक का जो दुनिया है, उससे में जोड़ पाँगा तू, नाती बोले यह भी कोई जवाब नहीं है, इसरा कारण बताईए, तीसरा कारण बताईए, तीसरा कारण बताईए, अब मेरे बास कोई रास्ता नही तो मैंने का सर तीसरा कारण यह कि आप के यह डायजार मिल रहे था यहां पर चारजार रुपे लेगे लेगे बस इतना सुनना था और पूरा पैनल जो था जाना मारके हसा और उसके बाद नाथ जी ने यह बोला था उन्होंने कहा था कि मेरे हिसाब से अगर कोई डिजर्वि तो वो यह आदमी है और मुझे इसका इंटर्वी लेने की ज़रूरत नहीं है क्या बात है और उसके बाद 45 मिनट चला तो मेरा इंटर्व्यू लेकिन उस 45 मिनट में मुझसे कुछ भी एक्टिंग के बारे में या परफॉर्मेंस करके दिखाने के कुछ नहीं कहा गया सिर् आउट फोस 5000 आपलिकेशनग स्था अपलिकेशनग से इअधर आपके बाद रहा था सर आपके बारे में खबसूरत भभू लिखा हुआ उस नाटक ने आपके जीवन में एक बहुत महत्रपून बदलाव लाया शेकर कपूर सहाव उस नाटक को देखने आये हुए थे उनकी नजर आप पे पड़ी और वहां से एक नहीं यात्रा की शुरुवात हुई तो ऐसा क्या विशेश किया था सर उस नाटक में आपने की शेकर कपूर सहाव आपके मुरीद हो गए थे जो जो अंग्रेजी की कहावद है कि ब्यूटी लाइफ दा आइस और बेहोल्डर यानि की खुबसूर्ती देखने वाले की आख में हो तो मैंने क्या किया था मुझे मालूम नहीं लेकिन हाँ शेकर कपूर सहाब की आखों में वह खुबसूर्ती थी क्योंनोंने मुझे देख हाला कि सबको अपनी कहानिया बहुत इंट्रेस्टिंग लगती है तो मुझे भी अपनी हर बात ही इंट्रेस्टिंग लगती है तो खेर मैं आपको ठोटा सा बैक्डाउन देता हूं तो शेकर कपूर साब जदे वो बैंडिट कूीन बना रहे थे और वो उनोंने सीमा को कास सबस्टिंग कर वह थे उस दौरान मेरे पास तीन ओफर्स है जिसमें से एक ओफर था इंगलेंड का ओफर था वो एक टेलेविशन सीरीज मन रही थी जिसका नाम था बुद्धाफ सबर्बिया पाकिस्तान के एक बहुत बड़े राइटर है अनीफ कुरेशी उनके नॉबल पे बेस्ट एक सीरीज मन रही थी बीबीसी क तो मैंने उसका स्क्रीन टेस्ट दिया था तो बहुत खुछ दे और उन्हें ने भुछ सारी बात कर थी थी कि आप इंगलेंड में आपके रहेंगे और आपको दो साल इंगलेंड में रहना पड़ेगा यह सब बात उप उसी वक्त बटलुची एक फन बना रहे थे लिटल तो उसमें भी मेरे तीन-चा स्क्रीन टेस्ट हो चुके थे और बहुत उमीदी कि मुझे वो मिल जाएगा और तीसरा था कि दूर दर्शन में बहुत दिनों बात सीरीज खुली थे, सीरियल खुले थे जिसमें मैंने अपने चार प्रोजेक्ट जमा किये थे और चारो जो थे वो टॉप कैटिंगरी में पास होता है तो अब शेकर कपूर साब जो थे वो एक दिन रिपेटरी में मुझे मिले और बात वाती तुम्हें शेकर का बहुत बड़ा फैन था उनकी मासूम मुझे बहुत पसंती तो वो देखते रहे मेरी तरफ तो बोले तो बजु भाई को सब कुछ मालम था मेरे बारे में तो बड़े प्राइड से का उनने कहा रही है तो इंगलें जा रहा है और इसके चार सीरेल पास होगा है और ये लिटल बुद्दा भी कर रहा है तो शेकर कपूर्ज अपने में जेखा है उनने बोले अच्छा अच्छा मुझे भी जादा फर्मी पड़ा मैं तो इंगलेंड अल्रीड पहुंच गया ता अपने दिमाद में तो सब की कास्टिंग हो रही थी जेखा है तो हमारे आसपास केचत में दोस थे वो सब लोग दिरे दिरे बैंडिट्वीन में कास्ट हो रही है फेर अचानक बटनूची मेरे हां मेरे लेटर आया कि भई ऐसा है कि आपका नहीं हुआ फाइनली तो इस बार हम आपके साथ काम नहीं कर बाएंगे मैंने का अच्छा मैंने का हटाओ कोई बात नहीं दूर दर्शन के चार सीरियल तो ही मेरे पस उसके तीन दिन बाद अख़बार में खबर आई किसी ने केस कर दिया और लिटिगेशन हो गया तो मतलब सब मिला के जीरो हो गया और तब तक कास्टिंग का तम हो गए बैंडिट कुएं की अब मैं बड़ा दुखी है मैंने का यार सब का हो गया मेरा ही नहीं हुआ हुआ ह अब अचिर नहीं मृटोड़ना एग से बर्सक्राइशन हो ग्रहा ए हुआ है जाए हुआ है अब लो गोग मैं है अच्री मल्टिपल रोल्स कर था था चोटे चोटे मल्टिपल रोल कर था नाना इस्ट और अब तो अबन डाईक तो शेकर आए या वो प्लेतोंगीमा का कि खायर लेख अदम हुआ अब हम लोग सब घर जा रहे रात को तो तिग्मांशु आया मिर बस तिग्मांशु दूलिया जिए तिशु में मुझा का कि अरे सुन सौरब शेखर बैक्सटेज बुला रहा है तो मैं चला गया हूँ तो अशे खड़े वे थे ऐसे दाड़ी पर सब्सक्राइब है तो मैं उनको देखता रहा हूँ कुछ चार-पांच मिनिट तक देखते रहा है मुझे तो मैंने तिग्मांशु को तिग्मांशु के बीचे बीचे किया थोड़ी आया मैंने गाया तिग्मांशु क्या हुआ हूँ तो ने बुलाया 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 ब तो उसने का तेरी कल की टिकेट है तू दौ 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 जा रहा है तो मैं ने का अच्छा दौ जा रहा हूं यह पिक्चर की शूटिंग नहीं शुरू होई थी यह शूटिंग शुरू होने से दो महीने पहले तो मैं सीमा, मनोच, निरमर्ण, ऐसे रगुभाई, ऐसे चार-पांच लोग जो दे हम लोग दौलपूर पहुंच गए अब दौलपूर में मुझे यह समझ में आ गया कि पिच्चर तो मिल गई मुझे लगा लगा इसे साइट में खड़ा कर देंगे मुझे बोल तो पता अब शेकर सेम्मत ही पड़ती थी पूछने की तो तो कनन को मैंने पूछा मैंने पूछा मैंने का यार मुझे बता तो दो रोल कौन सा है इंपोर्टन रोल है भी कि मतलब ऐसे ही साइड में कहीं गांग में खड़ाओंगा तो कनन ने मेरी तरफ देखा और बोला कि सौरब अब आपका तो यूर रहाई सब्सक्राइब तो रहाई थी और फॉर एक्टर अप्टर आपको अप्रश कर दो अब उसके बाद पिर बैंडिट कुएन की जर्नी शुरू ही और मैं छोटा साब को बता जेता हूं यही पे शायद हो सतता है आपका सेकंगा प्रशावाल लेकिन बैंडिट कुएन के दौरान शेखर जिनने मुझे एक दिन ऐसी बैठे बैठे पूछा और यह बता कि तुझे अब क्या ज़ादा अच्छा लगता है थीटर या फेल मैंने बनानी है तो अगर मैं बॉंबे आँ तो अब बॉंबे ही कहा जाता था मुंबई नहीं कह आँ है तो मैं आउं तो मुझे अपना असिस्टेंट रख लेंगे तो हसने लगे बहुत आरे है कोई बाद मी जोड़ मैं तुझे आशन एक्टर बुलाऊं का बॉंबे लगा यह तो मतलब ऐसे ही है यह अज़ा बादे है बदिन टू मन्स ताइम नीटरी मॉंथ ताइम य में अपना पहला काम जो है उसके साथ मंबई आ गया था यह है काम इसे इंट्रेस्टिंग है ना जी जी मुझे तो बहुत ही इंट्रेस्टिंग है सर यह तो आपकी जितनी कहानिया है चाहे वो एनेस्टी रेपेटरी में जाना हो या पहले फिल्म हो दोनों की यात्रा बड़ सर उनीस सो अंठानवे का वो दौर था जब आपने बहुत ही उंदा के स्क्रीन प्ले भी लिखा आप इसक्रीन पर भी आये और एक ऐसा सेंशेशन हो गया पुरे भारत में कल्लु मामा के रूप में कि मतलब आज भी इतने वर्षों बाद मैं कहूंगा लगमद धाई दशक होने को आ रहे हैं लेकिन आज भी जब आपका चेहरा पहली बार कोई देखता है तो पहली छवी जो बनती है वो कल्लु मामा के बनती तो सत्या ने क्या असर लगता है कि जीवन बदल दिया एक नई परिभाशा दी बतौर अभी निता बिलकुल दी लेकिन मैं तुम्हें एक चीज़ बताता हूँ मैं अपने आपको बहुत ही भागिशाली मामता हूँ कि मेरे जीवन में अनखास तोर से शुरुवाती तोर मुझे वो फिल्में आफर हुई और वो फिल्मेकर्स ने मुझे पसंद किया जिन्होंने मुझे वो एक्टर बनाया जो आज मैं हूँ मेरी सोच, मेरा नजरिया यह उन फिल्मों की वज़े से है तो मेरे ख्याल से इससे बेटर और कुछ नहीं हो सकता था कि मेरे जीवन की पहली फिल्म जो है वो बैंडिट कुई उसमें बहुत कुछ समझने को जानने को बहुत कुछ मिला मेरी दूसरी फिल्म इस रात की सुबह नहीं जो सुधीर मिश्रा साब ने बनाई थी उसमें भी बहुत बहुत कुछ सीखने को मिला और बहुत अच्छा साथ रहा और फिर सत्या और स्रत्या जब बननी शुरू हुई ने तो खायर इसमें भी एक चोड़ी सी कहानी वो भी पता ज़ता हुआ कि मुझे अनुराग कश्यप का फून आया और अनुराग असिस्ट कर रहे थे रहे ते रहे ते और अनुराग मेरे काम के बारे में थोड़ा जानते थे तो उन्होंने बोला कि सौरब सर आपको कल रामू ने बढ़ाए तो मैंने गा अच्छा मैं वापस आया तो रामू अच्छे फिल्मेगर तो हाई ही बाहर आक्टर की तरह मैं भी काम करना चाहता था उनके साथ लेकिन रात को ना कुछ मेरे को एक फीलिंग सी हुई कि शायद रामू ने मुझे एक्टिंग के लिए नी बुला रहे हैं वो मुझे लिखने के लिए बुला रहे हैं तो मैं साधी रात ये सोचता रहा है कैसे मना करू इनको कि अगर मेरे को इनको ने बोला कि अपको लिखने के लिए बुलाया तो मैं बोल दूंगा कि सार मैं लिखता लिखता लिए और मेरा कोई शाओ निया लिखने में लिखने में तो मैं पहुंचा रामु के लिखर बैठा रामु आए और पहली लाइन उनने बुली उनने गा सारभ I want you to act in my film यावाद मैंने गा अच्छा थेर उनने कहा and I also want you to write the film अगर मैं बोलता हूं कि मैं नहीं लिखूंगा तो मेरा रोल लिका जाएगा हाथ से तो मरता क्या मैं तर्दा मैं फाइनली लुखा भी और है भी किया and I think it was a wonderful wonderful experience all friends Manoj was there Anurag became a very good friend and Aditya Shirvaastav था था उसमें अभी थे तभ दो थे अअ America से Cameraman आय था Gerald Hooper तो मेरा बहुत अच्छा दोस बन गया मैं कभी भी New York जाता हूं तो मैं एक पसे मिलता हूं और बहुत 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 रुत मजाया थे अस फिल्ट nobody believed I mean we believed in the film of course but outside nobody believed in the film but the day it released it became what it is सर इस फिल्म में आपने जो screenplay लिखा उसके लिए star screen award भी मिला आपको हां correct तो यह सर पहली फिल्म थी जिसके लिए आपने screenplay लिखा था और पहली फिल्म में star screen award हां लिखा हां मैंने बहुत कम फिल्म में लिखी है तो हां पहली फिल्म थी जो लिखी दी मैंने और star screen award screenplay के लिए मुझे और अनुराग को मिला था क्योंकि मैं और अनुराग थे इस में राइटर संयुक्त रूप से आप लोगों ने लिखा थे संयुक्त रूप से आप लोगों राइटर थे हां दे दे सर एक अभी नीता होने के तौर पे जब रास्ट्रे फिल्म पुरुस्कार से विभूशित किया गया बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर के रूप में जॉली विल्बिकी तो क्या सरेक लगता है कि जिम्मेदारी थोड़ी और बढ़ गई है देखो दोस्त यह सवाल मुझसे कई बार कई तरीकों से पूछा गया है दो बाते हैं लोगों ने मुझसे यह पूझा कि आपको राश्ट्रे पुरुस्कार मिला कैसा महसूस हुआ तो मैं पहला ही बताजिता हूँ कि राश्टी पुरसकार मिलने पे मुझे क्या मैसूस हुआ था बहुत खुशी था बहुत बहुत जादा खुशी था लेकिन वो उस खुशी से कम थी जो जिस वक्त मैं वो रोल कर रहा था और जब मैं वो खतम करता था शॉट और जब मैं वो काम कर रहा था तो उसकी जो खुशी थी उससे कोई खुशी कोई पुरसकार जो है उसको मैच नहीं करता है आपका सबसे बड़ा पुरसकार है वो शन जिस वक्ता आप काम कर रहे होते हैं पहला ये मुझे भी इसके बाद आप उसकी ग्लोरी को जीते हैं एक ग्लोरी है जो पास्ट में है जो आपने किया यह नाटक वालों को बहुत ज्यादा महसूस होता होगा क्योंकि जिस वक्त आप स्टेज पे होते हैं जो बोह ठान होती है उससे कभी मैच नहीं होता जब लोग ग्रीन रूम में आपका हाथ पुलके आपकी तारीफ करते हैं बहुत खुशी होती है बहुत ग्रैटिफिकेशन होता है मगर जो शण होता है वो शण सबसे वो उसको आप पकड़ नहीं सकते है जिम्मेदारी देखो भाई मेरी कोई जिम्मेदारी नहीं है क्योंकि अगर मैं जिम्मेदारी का बोज उठा कर चलूँगा तो मैं भोज तले मर जाओगा और उड़ने के लिए बोज को जतना आप अलग रखे उतना अच्छा उड़ पाएं हर हर रोज बच्चे की तरह शुरुआत करो और मान के चलो मैं अपने आपको देखता हूँ मेरे दाड़ी वाली सभेद हो गई है लेकिन मुझे आज तक कभी महसूस नहीं होता है कि मेरी उम्र हो गई है मुझे यही लगता है अभी तो शुरुआत हुई है थोड़ी बात गल्पी हो भी गई तो क्या फरक पड़ता है फिर सुधार लेंगे यह बच्चा कभी मत छोड़ो कभी मैं तो नहीं छोड़ता हूँ मैं जिम्मेदारी का बोज उठाके नहीं चलता हूँ आ अच्छा है अच्छा की अ करोंगा मैं कर我觉得 अब दुम फिर सक्रिप्ट होगी अच्छी एक्टिंग हो जाएगी तो ठीक है क्योंकि लो काम पहलता है कि अच्छी एक्टिंग पर Скैनट ऋन्हीं होता है अच्छी एक्टिंग के बीछे बॉहती ऑख बड़ी सोच होती है डिरेकटरगी होती है बहुत अच्छा केमरमेन होता है ऑऻ अच्छे को एक्टर होते हैं तो आप आपको अगर बिलोव एवरेज एक्टर्स के बीच में घड़ा कर दिया जाएगा तो आप कितने नहीं हैं भी जोर से आप अपना डोल बजा लीजे कुछ फरक नहीं बढ़ना वाना सब्सक्राइब सर आप उन चुनिंदा अभी निताओं में से एक हैं जो सिनेमा और रंगमंच के बीच में बहतर समन्वे स्थापित करके चल रहे हैं हाल के दिनों में सर आप लखनों भी आये हुए थे परफॉर्म करने के लिए नियमित रंगमंच आप कर रहे हैं सर तो यह एक जो समन्वे स चीज़ आपको पसंद होती है उसके लिए समय निकलता हूं मैं आप टेबल टेनिस बहुत अच्छा के लिए और मैं टेबल टेनिस के लिए भी समय निकालता हूं सब्सक्राइब ञवारे मैं दो दो वितलक लेखी संड़ यतां व गलता वितलो है सभल के भी मैं यह बता हुक् hun गलता हु मैं नाटक भी करता है फिल्म चाइब और अई भूणने बीट वह आने members of the government आपके पास समय ही है दोस्त, वाकी और कुछ नहीं है, तो वो समय का जितना सद्यूपियोग आप कर लेंगे उतना अच्छा है, तो मैं तो मुझे इसमें लोग पूछते हैं, आप समय कैसे निकाल पाते हैं, कैसे निकाल पाता हूँ अदलब क्या, वाई सुबह उठता हूँ, दिन्चरिया के बाद बहु शुरू होती है दिन्चरिया, आप इसके बाद नाश्ता वाश्ता करते हैं, पर आप कुछ तो करेंगे, या अच्छा खाएंगे, खाना बनाने का मन होगा तो खाना बनाएंगे, तो यह तो सब नैंशरल चीज है, इसमें इतना बड़ा क्या सुन लोग पूछते हैं कि अरे कैसे, अरे कोई मतलब अगर भाई, मेरे दो, चार, पांच काम अगर अच्छे हो गए, तो उसके बाद यह थो जो अभी एक निश्य तोर पे नई पारी की शुरुआत करेंगे, जो सेकेंडियर में हैं विशेश रूप से वो इस साल पास आउट हो रहे हैं, सर उन्हें अगर आप कुछ विशेश सुझाओ देना चाहें आगे की पारी के लिए, तो उन्हें बहुत औरजा मिलेगी, सर. हाँ, बिलकुल, देखो, पहली बात तो यह क्या है, कि ऐसे सुझाओ जो होते हैं, जो एक तरफा होते हैं, वो थोड़ा ग्यान की तरह हो जाते हैं, कि मतलब मैं आपको जैसे कोई ग्यान दे रहा हूं, तो मैं तो ग्यान दे नहीं सकता आपको, लेकिन मैं आपको एक टखी खीए-क चॉप मैंने कभी भी भी दी, मैं हमेशा उन से कहता हूं, कि आप आप अक्टिंग क्यों करना चाहते हैं, अप एक्टर क्यों बनना चाहते हैं, और इसका जवाब आपको सब के सामने देने ज़रुरत नहीं हैं, मुझे भी देने की ज़रुरत, आपको आपन तो उसका बहुत सिंपल सब हो है कि आप अपने आपको इमेजिन करिया आज से दस साल बाद जब आप पराकाष्टा में अपने फील्ड की आप सक्सेस्ट्वल है तब आपको क्या दिखाई बड़ता है तब आपको एक बहुत बड़ा बंगला दिखाई बड़ता है बहुत सारे पैसे दिखाई बड़ते हैं बहुत सारे फैंस दिखाई पड़ते हैं विदेश श्यात्रा दिखाई पड़ती है बिस्नेस क्लास में ट्राबल दिखाई पड़ता है खुबसूरत महिलाओं की भीर द तो समझे आपके लिए जर्मी बहुत आसान है देन यू लव दाट आट अगर आपको खुशी मिलती है तो ये जितने भी हार्ट ब्रेक्स हैं जितने भी जटके हैं कि अरे यार मुझे उसने कहा था रोल देगा नहीं दिया मुझे अच्छा अक्टर नहीं मानते हैं मानते हैं अच्छा अक्टर मानते हैं लेकिन रोल अच्छा नहीं देते हैं इन सारी प्तलिफों से आप परे हुजाएगे। क्योंकि that moment of art is divine. So live a divine moment. It is wonderful. And then it doesn't matter. You don't have to prove it to anyone. You know? Yes. Sir, कारिकरम के आकरी चरड के ओर बढ़ रहे हैं, सर, एक जब ये पता चला अर्शकों को कि आप कारिकरम में बत और अथिति की रूप में आ रहे हैं, कुछ-कुछ प्रश्ने हैं, सर, एक दो जो दर्शकों के हम हर सेशन के आकरी में उठाते हैं, आप से अनुरोध है, आपको जिव-जिव प्रश्न का उत्तर लगे उचित है देना चाहिए, तो निश्यतौर पे से अनुरोध है, आपका नाटक, सर, बर्फ, तर्शकों को बहुत पसंद आया, आप यहां लखनों में भी आपने उसे किया है, उसके बारे में लोग यह जानना चाहा रहे हैं, सर की इस नाटक को लोगों ने बहुत प्रेम दिया है, अगर लखनों की रंग कर्मियों से करना चाहा रहे हैं, तो कैसे उसकी स्क्रिप्ट हमें कैसे मिल सकती है, कैसे पर्मिशन मिल सकती है, तो देखी क्या है पहली बात तो नाटक जो है वो राज करमल प्रकाशिन से प्रकाशिय दो चुका है और नाटक आप पढ़ सकते हैं अब पर्मिशन के लिए आपको मुझसर पर्मिशन देनी पड़ेगी और मुझे माफ कीजेगा लेकि इस वक्त पर्मिशन में दे नहीं पा तो अब उसकी फिल्म जो है और दुवा करिए कि जल्दी ही वो फिल्म जो है वो फ्लोर पई चदी जाए अभी तुल्ड़ा बढौन है लेकिन वो फिल्म के तरपट काफी आगे बढ़ा चुका है तो अब ये मेरे हात में नहीं है क्योंकि जिस वक्त हम लेक्शन काट्राक करते हैं उस वक्त उसकी कहानी और उसका जो पूरे स्क्रेप्ट है वो उसके पूरा अधिकार जो है वो प्रडियूसर का होता है वो राइट इस वक्त मेरे पास है नहीं तो मैं इसके राइट सापको अपनी दीन देंगा पढ़िए जरूर पढ़िए जरूर और पब्लिक शो करना मुश्किल है लेकिन हम आप लोग अपस में उसको ऐसे रेक्सराइज करना चाहें जरूर करें लखनों के एक रंकरमी का प्रेशन है सर कि जब हम थेटर करते हैं तो उसका एक तरीका दूसरा होता है लेकिन जब कैमर के सामने जाते हैं तो हम थोड़ा सब बंदे जाते हैं तो इन दोनों के बीच में समन्वे हम कैसे इस्थापित करें पहली बात तो यह समझ लीजिए कि ऐसरी लिजिए कि अध्र की अध्र करना बाक्री जो कुछ भी होता है वह मीलिडियम करताता है तो यह सवाल मेरे से एक सर कुछा रिया है लोग कुछते हैं कि आप तियटर अग्टिंग में और फrela ढ़ला Department Lisa I act in the difference क्या होगा कोई difference महीं है करिये अक्टिंग करेंगे तो अच्छी अक्टिंग होगी तक यहाँ चरिया को ठाइगे करेंगे तो अच्छी अक्टिंग भाई के बता ने। लेकिन इसमें जानने वाली बात ही है, कि आप सशक्त अक्टर कैसे बने, और सशक्त अक्टर बनने के लिए खाली अक्टिंग आइसोलेशन में कुछ नहीं होता है, पुस्त, आप मीडियम को कितना समझते हैं, अगर आप मीडियम समझ गये, अगर आपको थेटर स्टेज का मीडियम समझ में आ गया, तो आप उस मीडियम को यूज कर सकते हैं, अपनी अक्टिंग स्किल में, वही बात सिनमा, तो हमारी जो इमाजिनेशन, जो अक्टर की इमाजिनेशन होती है, वो किस मीडियम में इमाज कर वा है यह बहुत इंपॉर्टेंट चीज है तो इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ के एक्टिंग करते वक्त या सीखते वक्त एक्टिंग छोड़ो के सब करो पड़ो डिरेक्शन करो गाने गाओ पेंटिंग देखो लिखो तब पूर्ण अक्टर बन पाऊँगे अग्टिंग जो लोग खाली अक्टिंग कर उनको लगता है कि अपका अभिने बिल्कुल एफ़र्टलेस लगता है ऐसा लगता है कि हमारे बीच का ही कोई वेक्ति है जो परदे पर दिख रहा है आपका जो कल्लू मामा का किरदार था उससे जुड़ा अगर कोई रोचक किस्स हो तो प्लीज शेयर करें वो ऐसा लगता है कि हमारे इड़गिर्द का ही कोई व्यक्ति है बहुत ही उम्दा अभी ने था उसे अरे बड़े किस्से तो बहुत है मैंने कितने सारे किस्से तो सुना दिये अर अब मैं और क्या किस्सर सुना था लेकिन हां बहुत बहुत लेकिन लोगों ने मुझे सराहा पसंद किया, तब जाके मैंने अपने आप को पसंद करना शुरू कर दिया, उसमें वाली बात नहीं है, लेकिन हाँ, तब मुझे समझ में आगा रहे, मैं ये भी कर सकता हूँ, और मेरे बहुत अच्छे मित्र सुदीर मिश्रा मुझे हमेशा कहते हैं, वो मुझे बहुत अच्छा मानते हैं और तरीफ सतरते हैं मेरी, तरही दिने नोंने मुझे अगा था कि सारभ तु м अच्छे एक्टर बदा क्यों हो, क्योंकि तुमने अटिंग की पड़ी नहीं है, क्या बात, बिलकुल सही है सर, तुम अगर अटिंग के पड़ करने को कही थी और उसमें पूरे बाइस साल लग गए सर महरू निशा नाम था उसका बाइसे बदनाम नहीं करो मुझे मैंने काइदा उन्होंने मुझे सबसे पहले बंबाई में जो पैसे दिये थे वो सुदीर मिश्रा नहीं दिये थे मुझे 10,000 रुपे दिये थे और बाइस के आप तो पच्चे साल हो गए शुरुवाती दिनों में ही दिये थे उन्होंने और हमने स्क्रिप्ट बहुत काम भी किया था लेकिन उस वक सुदीर वो फिल्म नहीं बना पाए और फिर वो स्क्रिप्ट दुवारा से जो है वो एक्जिस्टेंस में आई और फिर अचिये लेकिन बहुत खुशूरत पर्म है और जिस दिर पहुचेंगी बहुत मसा है थैंक यू सर प्रमुक सचियू संस्कृती उत्तर प्रदेश स्री जितेंद्र कुमार जी एवं निदेशक भारतेंदुनाट्य अकाडमी श्री रमेश चंद कुट्ता जी का अनुरूत स इतना महत्रपूर अंग मने उसके लिए पूरे भारतेंदुनाट्य अकाडमी परिवार की तरफ से सर बहुत बहुत धन्यवाद आपका और रंग समागम जो पहल है सर उसकी कोशिश यही थी सर कि आप जैसे कला जगत की जो भूतियां है जोन्होंने एक मुकाम हासिल किया स उनकी यात्रा से हम रूगुरू हो सकते हैं तो बहुत बहुत धन्यवाद सर अपना बहुमोली समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद थांकियो सो मज सर थांकियो